नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का मेरी YouTube channel Micky min में। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है, जिसमें हम आज के वीडियो में BLIS 222 का जो Block 4 था, जिसको हमने आपका होल्ड पे रखा था, उसको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, क्योंकि इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन बनते नहीं हैं, इसीलिए हमने सोचा इसको लास्ट में कराएंगे। बाकी जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो आपके ब्लॉक्स थे, जो कि स्टार्टिंग के जो 3 ब्लॉक्स थे, उसको हमने ऑलरेडी करवा दिया है। अगर आपको उन सारे ब्लॉक्स में भी कोई डाउट आ रहा है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, हम उस पर्टिकुलर टॉपिक पे स्पेशल वीडियो हम लेके आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, जो कि Block 4 का है। देखिए, इसमें 4 यूनिट है, जिसमें यूज़र स्टडी की बात की गई, information user and user study. तो देखिए, इसमें आपको जनरली जो इन्फॉर्मेशन होता है वो कैसे यूज़र के पास पहुंचाना है, यूज़र को हमें कैसे एजुकेट करना है, हमारे यूज़र कौन-कौन से होते हैं, हमारे पोटेंशियल यूज़र कौन से हैं, हमारे रेगुलर यूज़र कौन से हैं। तो डिफरेंट टाइप के यूज़र पढ़ने हैं, डिफरेंट टाइप के इन्फॉर्मेशन पढ़ने हैं और उन सोर्सेज को, उन इन्फॉर्मेशन को हमारे यूज़र तक पहुंचाने की वेज एंड टेक्निक पढ़ना है। एंड वो इन्फॉर्मेशन हमारे यूज़र तक पहुंचने में क्या-क्या डिफ़िकल्ट जो सिचुएशन है, जैसे क्रिटि अप्स एंड डाउन्स आते हैं, वो सारी चीज़ें हमें को पढ़ना है, जो कि लिमिटेशन होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़नी है। देखिए, जैसे पहले में ही है user education and information literacy. तो यूज़र एजुकेशन, हमारे यूज़र कौन-कौन से, अगर मैं यूज़र की बात करूँ तो हमारे यूज़र कौन-कौन से हैं, हमारे यूज़र जैसे हमारे साइंटिफिक हो गए, इंजीनियर हो गए, डॉक्टर हो गए, हमारे जो स्कूल स्टूडेंट हो गए, ये सारे हमारे यूज़र हैं। और नॉर्मल भी जो कि हमारे जो डेली बेसिस पे इंफॉर्मेशन को सीख करते हैं, वो भी हमारे यूज़र होते हैं। <clears throat> तो इनको एजुकेट करने का हमारे, हमारे पास बहुत सारे मीन्स एंड टेक्निक है जिसके द्वारा हम एजुकेट करते हैं। तो इसके हम पूरे इसमें पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ के हैं। फिर user study, information user study, marketing of user services, तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। तो यूनिट 11 की बात करूँ तो इसमें हमारा जो इम्पोर्टेंट है वो है हमारे यूज़र एजुकेशन। जैसे कि मैंने बताया हमारे यूज़र कौन-कौन से होते हैं, तो उनको एजुकेट करना, उसके डेफिनेशन पढ़ेंगे, कंपोनेंट क्या है, historical developmental objective methods and technique, सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ेंगे। फिर इंफॉर्मेशन लिटरेसी, अब यहाँ से मैं बात करूँ तो इन्फॉर्म इसमें से सबसे जो ज़्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे वो यूज़र एजुकेशन से ही मिलेगा, या यूज़र लिटरेसी से डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। 10 नंबर में एक क्वेश्चन या फिर 5 नंबर में एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो मतलब इसी पूरे Block से एक क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्या क्या है इसमें। अगर मैं इसके डेफिनेशन की बात करूँ तो जो यूज़र एजुकेशन होता है, देखिए यहाँ पे लिखा है प्रोसेस और the program through which the potential user. अभी मैंने इससे पहले मैं जब आपको एक्सप्लेन कर रहा था, बता रहा था पोटेंशियल यूज़र कौन कौन से होते हैं, तो जैसे यहाँ पे scientific, engineer, technologist, academist and student, ये सारे हमारे पोटेंशियल यूज़र हैं। Where information are made aware of the value of information and are motivated to use information resource. मतलब कि जो भी हमारे यूज़र हैं उनको, उन पोटेंशियल यूज़र को इंफॉर्मेशन की वैल्यू समझाना और उनको यूज़ करने के लिए प्रोत्साहित करना, ये इंफॉर्मेशन यूज़र का एजुकेशन का मतलब मेन जो बोलो तो पॉइंट होता है। बाकी इसमें देखिए यहाँ पे recognise their own information need. अगर मान लीजिए आपको इन्फॉर्मेशन, आपका यूज़र है तो अपने आप ही अपना इन्फॉर्मेशन रिकॉग्नाइज नहीं कर सकता, तो आपको पहले उसको एजुकेट करना पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पे formul formulating these need and using information services effectively and efficiently, ये सब यूज़र के एजुकेशन के प्रोसेस से कहा गया है। तो ये सारा आप पढ़ लेना एक बार। कंपोनेंट की बात करूँ तो इसमें दो कंपोनेंट है basically, namely orientation and instruction. Orientation अगर आपने आ, अगर आप रेगुलर स्टूडेंट होंगे कॉलेज में अगर गए होंगे तो सबसे पहले आपको जब कॉलेज में एंट्री किया होगा आप लोगों ने, तो एक तो कॉलेज ओरिएंटेशन होता है और एक आपका लाइब्रेरी ओरिएंटेशन होता है। तो ओरिएंटेशन में क्या होता है, इंट्रोडक्शन दिया जाता है कि हमारे जो भी डिपार्टमेंट है इसमें कौन-कौन से स्टाफ मेंबर है, कौन क्या आपको मतलब पढ़ाएगा, कैसे आप लोगों का एजुकेशन चलेगा, हर चीज़ के बारे में, कॉलेज के फैकल्टी, कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर, कॉलेज की कैंटीन, कॉलेज के लाइब्रेरी, हर चीज़ के बारे में बताया जाता है। तो इसी तरीके से एक लाइब्रेरी का भी ओरिएंटेशन होता है, जिसमें लाइब्रेरी के जो मेंबर होते हैं वो अपने स्टाफ मेंबर से इंट्रोड्यूस कराते हैं और फिर आपको जिससे पता चल जाता है कि हाँ आपको कहाँ से किससे कैसे किस तरीके की हेल्प मिल सकती है। तो इस तरीके से आपका यूज़र एजुकेशन किया जाता है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। फिर आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आप एक बार पढ़ लेना, इसमें अगर आप आए तो आप हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को आप छोड़ भी सकते हैं। फिर इसमें ऑब्जेक्टिव की बात करें तो डेफिनेटली ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि जो यूज़र की जो एकेडमिक डिसिप्लिन है उसमें लेके आना, यूज़र को एक एक इंफॉर्मेशन सीकर की तरह उसको मतलब तैयार करना, ताकि जो हमारा यूज़र है वो अपनी पोटेंशियल जो भी जो क्वालिटी है उसको निखार सके। अगर उसके पास एजुकेशन होगा तो अच्छे तरीके से इंफॉर्मेशन को सीख कर पाएगा, उसको यूज़ कर पाएगा for the betterment of the society. तो ये सारे पॉइंट आप लोग ऐड कर सकते हैं जब आपका ऑब्जेक्टिव में अगर लिखना हो तो। मेथड में देखिए यहाँ पे इस डायग्राम से आपको पूरा समझ में आ जाएगा। इसमें एक तो ग्रुप इंस्ट्रक्शन होता है जिसमें आप लोगों को lecture दिया जाता है, seminar, tutorial, demonstration and guided tour होता है।
अगर ग्रुप एंड इंडिविजुअल इंस्ट्रक्शन की बात करूँ तो इसमें आपको film, video tape, tape slide, audio tape, illustration, audio tape, इस तरीके से आपको समझाया जाता है। फिर इंडिविजुअल इंस्ट्रक्शन की बात करूँ तो इसमें बुक आ जाता है, प्रिंटेड गाइड आ जाता है, practical exercise program, instruction, self instruction material, ये सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलती हैं। तो अगर आपका ये मेथड आपको लिखना हो तो ये पूरा आप ये, ये चार्ट सा बना देना वहाँ पे और काफ़ी यहाँ से इफेक्टिव लगेगा। फिर आप इसको एक डिटेल में पढ़ लेना lecture में क्या क्या आप जैसे lecture डेफिनेटली आप लोग जो क्लासेस में जो lecture लेते हैं उस तरीके से समझाना, सेमिनार के तौर पे बहुत सारे लोगों को एक साथ बैठा के समझाना, गाइडेड टूर मतलब उनको एक टूर पे ले जाना, वहाँ पे समझाना कि ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं। अब टूर ऐसा नहीं है कि बाहर लेके जाना, उनको लाइब्रेरी का अगर इंस्ट्रक्ट करना है तो लाइब्रेरी के अंदर लेके जाना, उनको बताना कि इस शेल्फ में क्या मिलेगा, कैसे आपको बुक फाइंड आउट करना, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। फिर उसके बाद ये टेक्नोलॉजी की बात करूँ, user information technology and user education, definitely अब क्योंकि चेंजिंग सिनेरियो के साथ साथ हर चीज़ चेंज हो रहा है तो हमारा जो यूज़र एजुकेशन है वो टेक्नोलॉजी से भी रिलेट करके होना चाहिए, ताकि जो भी हमारा यूज़र है वो मतलब लैक ना करे चीज़ों में। फिर उसके बाद यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो गई। मेथड में इवेल्युएशन, हाँ यहाँ देखिए मेथड की बात करें तो evaluation of the user education program में इवेल्युएशन, मेथड ऑफ इवेल्युएशन आ जाता है आपका। ये सारी चीज़ें यहाँ पे आने के बाद फिर आता है हमारा इंफॉर्मेशन लिटरेसी। इंफॉर्मेशन लिटरेसी क्या होती है? It is an active area of research today. आजकल के जो अगर एक्टिव एरिया की बात करूँ तो वो हमारा इंफॉर्मेशन लिटरेसी है। लिटरेसी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, जिसको हम एल आई एस बोलते हैं, professionals are writing on the subject and are also engaged on research on it. मतलब कोई भी एक ऐसा प्रोफेशनल जो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे डीप नॉलेज रख रहा है, नोबल आइडिया रख रहा है, उस पर रिसर्च भी कर रहा है, उसको हम एल आई एस प्रोफेशनल्स बोलते हैं। तो ये सारा आप एक बार पढ़ लेना और बाकी इसमें कुछ है नहीं, इन्हीं दो से ज़्यादातर क्वेश्चन बनते हैं, नीड वगैरह आप इसको पढ़ लेना। और फिर चलते हैं हम लास्ट में, जिसमें आपका इसके अलावा इन दोनों को आप पढ़ लेंगे तो आपको इसके अलावा और कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। बाकी हम चलते हैं दूसरे अगले यूनिट पे हम, जिसमें आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा और वो कौन से हेडिंग से आएगा वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यूज़र स्टडीज़, तो इसमें आपका क्वेश्चन बनता है यूज़र एंड यूज़र स्टडीज़ के बारे में। तो यूज़र कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, यूज़र स्टडीज़ क्या होती है, मतलब बेसिकली आपको जो क्वेश्चन बनेगा ना, you user education, user literacy on user how, ऐसे क्वेश्चन बनेगा कि how user education is important in present scenario, या फिर how is user education is important in library, library science, या how user education sorry यूज़र एजुकेशन लिमिटेशन पूछ सकता है कि क्या क्या डिफ़िकल्टी आती है यूज़र एजुकेशन में, और user education is I mean how it is important to to understand library library staff. तो ये सारी चीज़ें आपको क्वेश्चन ऐसा देखने को मिलेगा। तो इसमें आपका केस स्टडी नहीं आएगा, इसको छोड़ सकते हैं आप। यूज़र हाँ देखिए यहाँ पे आ गया user studies limitation and criticism. तो ये सारी चीज़ें आपको देख, ये वाला एक कर लेना आप, और उसके बाद यहाँ पे चलिए आपको बता ही देता हूँ इसमें। तो इसमें आपका यूज़र एंड यूज़र स्टडीज़ आ गया। तो यूज़र आपका यूज़र कौन है, मैंने ऑलरेडी बता दिया था। आपका, आपका साइंटिफिक हो गए, हमारे जो डॉक्टर हो गए, टेक्नोलॉजिस्ट हो गए, जो भी जो प्रोफेशनल्स हो गए, वो सारे हमारे यूज़र हो गए, और उनका स्टडीज़ करवाना यूज़र यूज़र की स्टडी होती है। तो इसको आप पढ़ लेना, वैसे मैंने पूरा बता ही दिया। यूज़र देखिए यहाँ पे पूरा बताया गया है कि कौन कौन से होते हैं। Worker in fundamental research, worker in applied research, technologist, writers of report book, scientific and technical journalist. तो ये सारे हमारे histories of historians of science. फिर यूज़र्स देखिए यहाँ पे भी ये डिफरेंट यूज़र, ये ये फंक्शनल कैटेगरीज ऑफ यूज़र हैं, और जो नीचे है यूज़र कैटेगरी प्रोफेशनल ग्रुप वाले हैं। तो इसमें जैसे आपके साइंटिस्ट आ गए, इंजीनियर आ गए, डॉक्टर, टेक्नोलॉजिस्ट, बिजनेस मैनेजर, ये सारे हमारे यूज़र हैं। तो डिफरेंट टाइप ऑफ यूज़र यहाँ पे आपने देख लिया। तो ये मैं पोटेंशियल यूज़र की बात करूँ तो वो वाला पोटेंशियल, जो पोटेंशियल यूज़र कौन होते हैं, one who need information which can be provided by specific service. किसी स्पेसिफिक सर्विस के लिए उसको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाता है तो उसको हम पोटेंशियल यूज़र बोलते हैं। तो एक्सपेक्टेड यूज़र कौन होते हैं, known the intention of using certain information service, एक इंटेंशन के साथ जो कि सर्टन इंफॉर्मेशन सर्विसेज को यूज़ करे उसको बोलते हैं हम एक्सपेक्टेड यूज़र। अब एक्चुअल यूज़र कौन होते हैं, one who actually use an information service regardless of the fact whether they derive advantages from such a service or not. मतलब कि एक ऐसा यूज़र होता है जिसको मतलब यू इंफॉर्मेशन एक्चुअली में चाहिए, वो ये नहीं देखता कि मुझे उससे एडवांटेजेस मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो उसको बोलते हैं actual user. The beneficiary user, one who derive a measurable advantages from the information services. तो एक, एक वह यूज़र जो कि इंफॉर्मेशन को डिराइव करता है advantages of the information services में से, तो उसको बोलते हैं हम बेनिफिशियरी यूज़र्स। तो ये सारा हमारे यूज़र्स के टाइप्स थे। यूज़र कैरेक्टरिस्टिक में बात करूँ तो यूज़र कैरेक्टरिस्टिक कौन कौन से होते हैं, their their perception of the problem and their definition of the problem fake faked along with their description.
तो ये सारे यहाँ पे आ जाते हैं stages of the information diffusion, फिर एनवायरमेंटल एनवायरमेंटल और सोशल कैरेक्टरिस्टिक आ जाती है, फिर उसके बाद कम्युनिकेशन कैरेक्टरिस्टिक आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली। यूजर स्टडी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि यूज़र को स्टडी करवाना, फिर नीड फॉर यूज़र स्टडी आ गया, planning for the user study, ये वाला आ सकता है पाँच नंबर है प्लानिंग ऑफ यूज़र स्टडी, जिसमें आपका डिफरेंट स्टेप आ, आ गया, different step in the planning. तो ये सारा चीज़ जैसे सर्वे करना, फिर spelling out the objective of the studies, फिर determining the variable to be studies and selecting the sample population, determining the method for the collection of data and observation. तो ये सारे ऐसे करके आपके डिफरेंट स्टेप आ जाते हैं आपके uh, इसमें। uh, फिर ये सारे हो गया आपका। इसी के साथ ये वाला जो हमारा जो यूनिट था ये भी हमारा कंप्लीट हो जाता है। यूज़र स्टडी एंड लिमिटेशन, ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया क्या क्या लिमिटेशन आते हैं, तो ये वाला एक बार पढ़ लेना है, बाकी इसको इसमें और कुछ है नहीं। तो इसी के साथ ये वाला हमारा जो यूनिट है ये कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम कम आपका कंप्लीट करवाएंगे, जो कि आगे वाला जो दो दो यूनिट बचे हैं उसको हम कंप्लीट करवाएंगे, जिसमें हमारा जो यूनिट है इसमें देखिए अभी मैं आपको कंटेंट दिखा देता हूँ। ये वाला है इंफॉर्मेशन यूज़र स्टडीज़ और एक जो लास्ट वाले यूनिट है, तो ये दोनों कवर करा देंगे। और जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला, अगर आपके जो इसके पहले वाले जो तीन ब्लॉक मैंने कराए हैं उसमें कोई भी टॉपिक ऐसा हो जिसमें कोई आपको दिक्कत आ रही हो तो उस पर आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपको पूरी अच्छे तरीके से गाइड करेंगे। तो प्लीज़ करके कमेंट ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और all the best for your exam. आपके एग्ज़ाम जब हो होने वाले हैं तो उसके लिए आपको एडवांस में बोल देता हूँ, हालांकि हम उस दिन भी वीडियो डेफिनेटली शूट करके डालेंगे। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।